मो कुमी ताइटा नामस्ते नमस्ते सोहा कैसे हो आप? मैं तो मस्त हूँ मेरे योगा प्राक्टिस की वज़से आज हम सीखेंगे उतकर्टासन ओके उतकर्टासन मतलब लाच डिफिकल्ड होता है चैर पर बैठने के बाद हम कैसे दिखेंगे वैसे ये आसन दिखता है इसी लिए इसे चैर पोस भी कहते हैं सीध है खड़े हो जाए फिर अपने हाथों को उपर की तरफ स्ट्रेच करें उसके बाद अपने खुट्णों को बेंड करते हुए अज्यूम करें कि जैसे चैर पे बैठे हों हरे ये तो मुझे कुछ जेट जैसा लग रहा है है ना ऐसे तीस सेकेंड्स ताक रूखे ये आसन हमारे खुट्णे पैर और रीट की हटी को बहुत मजबूती देता है अब्डॉमिनल ओगन्स को स्ट्रॉंग बनाके डाइजेस्टिव सिस्टम में भी सुधार लाता है ये एसिडिटी और इंडाइजेशन कम करने में मदद करता है चेस्ट और शोल्डर्स को भी मजबूती देता है बिना चैर लिए बैठने के इतने फाइदे धन्यवाद